हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 28 अक्टूबर 2020 और आज के The Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इंडिया एंड यूएस के रिलेशनशिप को लेकर। रिसेंटली भारत और अमेरिका के बीच में टू प्लस टू टॉक्स हुई। टू प्लस टू टॉक्स का मतलब है कि हमारे DEFENCE मिनिस्टर और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर और यूनाइटेड स्टेट्स में जो स्पोर्ट्स को होल्ड करते हैं उनके बीच में बातचीत हुई। इसमें कई सारे चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया, उनको हम ब्रीफ में एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले बात की गई कि इंडिया जो है वो सॉरी यूएस जो है सपोर्ट करेगा इंडिया को इसकी टेरिटरी को डिफेंड करने के लिए, यानी हम हम जो है स्ट्रेटजिकली डिफेंस में जो है इंडिया को सपोर्ट करेंगे। हालांकि वो चाइना को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, चाइना को क्रिटिसाइज़ वो कंटिन्यू उनका एक पर्सनल कुछ चीज़ें हो सकती है, लेकिन बात करेंगे इंडिया एंड यूएस के रिलेशनशिप में अब क्या-क्या चीज़ें हुई है, कौन से एग्रीमेंट्स हुए और उनकी क्या इंपॉर्टेंस है दोनों कंट्रीज़ के रिलेशनशिप को लेकर। तो यहाँ पर जो बातचीत हुई उसमें उन्होंने कई सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया। इसमें एक इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट हुआ जिसका नाम है basic exchange and cooperation agreement on geospatial cooperation. Basically GPS, geographical information system, remote sensing, इस तरह के डेटा को अच्छे से एनालिसिस करना, उसका यूज यूटिलाइज करना, उन सब के मामले में कोऑपरेट करेगा बीईसीए, यानी basic exchange and cooperation agreement on geospatial cooperation. इनके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा कि वो इस बात को इंश्योर करता है कि कोई भी थ्रेट भारत की सोवरेनिटी और लिबर्टी पर आएगा तो वो, वो कहीं ना कहीं भारत को सपोर्ट करेंगे और भारत को इसकी टेरिटरी को सेव करने के लिए जो भी थ्रेट्स होंगे उसमें अमेरिका जो है, यूनाइटेड स्टेट्स इसको सपोर्ट करेगा। हालांकि ये कितना करेगा ये एक अभी कंसर्न रहता है क्योंकि यूएस जो है अपने रिलेशन अपने हिसाब से एस्टेब्लिशमेंट करता है। लेकिन इन सब के बीच में यहाँ पर बताया गया, जैसे हमारे DEFENCE मिनिस्टर साहब ने कहा कि भारत के लिए एक पार्टनर है और एक इम्पॉर्टेंट पार्टनर है क्योंकि बहुत सारे रिलेशन हमने जो इम्प्रूव किए यूनाइटेड स्टेट्स के साथ और रिलेशंस में एक पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। यूनाइटेड स्टेट्स के secretary of DEFENCE Mark Esper ने कहा कि ये जो बीईसीए वाला एग्रीमेंट है ये कहीं ना कहीं अनेबल करेगा geospatial information between our armed forces के बीच में। इन सब के अलावा बीईसीए के अलावा भारत और अमेरिका ने कई सारे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग या कह सकते हैं एग्रीमेंट्स किए, TECHNICAL कोऑपरेशन में हो, चाहे जो अर्थ ऑब्जर्वेशन में काम करेगा, अर्थ साइंसेज को लेकर हो। इसके अलावा इन्होंने global centre for nuclear energy partnership के को लेकर हो और दो एग्रीमेंट साइन किए गए, electronic exchange of custom data and letter of intent regarding cooperation in traditional Indian medicine को लेकर। ठीक है, ट्रेडिशनल इंडियन मेडिसिन में आप आयुर्वेद इस तरह की चीज़ों को काउंट कर सकते हैं। इनके अलावा उन्होंने चाइना को क्रिटिसाइज़ किया कि कहीं ना कहीं चाइना की वजह से चाहे साउथ चाइना सी हो चाहे इंडो पैसिफिक रीजन्स हो, उसमें कहीं ना कहीं हमें इश्यूज़ देखने को मिलते हैं। भारत और चाइना के बीच में भी फिजिकल क्लैश हुआ और उन सबको उन्होंने डिस्कस किया। इनके अलावा चाइना ने उसको रिजेक्शन करना ही था, चाइना का हमेशा उसका रिप्लाई करता, तो चाइना ने कहा कि भाई आपने जो बोला है इससे किसी को कोई फ़ायदा नहीं होगा और एक तरीके से आप कोल्ड वार जैसी सिचुएशन करना चाहते हैं क्रिएट, और दो कंट्री जो रीजनल कंट्रीज़ है उनके बीच में कहीं ना कहीं आप एक मतभेद या इश्यूज़ क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है। इसके अलावा रोल ऑफ इंडिया के बारे में बताया गया कि भारत और अमेरिका जो है कंटिन्यू काम करता रहेगा। भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर उन्होंने भी इस बात को बताया कि भारत इस बात को इंश्योर करता है कि वर्ल्ड के अंदर पीस एस्टेब्लिशमेंट हो। अफ़गानिस्तान का उन्होंने डिस्कशन किया कि अफ़गानिस्तान में जो पीस प्रोसेस है भारत उसको सपोर्ट करता है, इसमें अफ़गान लैड और अफ़गान ओन पीस प्रोसेस होना चाहिए। हालांकि अभी भी बहुत सारे कंसर्न्स हैं अफ़गानिस्तान में, क्योंकि रिसेंटली वहाँ पर फिर से जो है ब्लास्ट हुआ या एक तरीके से तालिबान और जो गवर्नमेंट के बीच में सिविलियंस और उन सब के बीच में सिविलियंस की जो हत्याएं की जा रही है, उनका मर्डर किया जा रहा है, वो अपने आप में एक बड़ा कंसर्न है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के बारे में बताया गया कि बी ई सी ए से क्या बेनिफिट्स हो गए इंडिया को और क्या दोनों कंट्रीज़ के रिलेशनशिप में इम्प्रूवमेंट होगा। इन सब के अलावा क्योंकि ये पूरा का पूरा जो रीजन्स है, पूरा का पूरा जो बेनिफिट या एक तरीके से टारगेटेड एरिया जिसको बोल सकते हैं, वो इंडो पैसिफिक रहेगा। तो चाइना के लिए अपना एक थ्रेट हो सकता है। भारत डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कभी भी चाइना को या किसी भी कंट्री को क्रिटिसाइज़ नहीं करता। भारत की अपनी एक अलग फॉरेन पॉलिसी को हम लोग फॉलो करते हैं। सेकेंड न्यूज़ है यहाँ पर, ये न्यूज़ है बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर में जो रिसेंटली 370 हटाने के बाद दो पार्ट में बाइफर्केट किया गया और यूटी लद्दाख और यूटी जम्मू एंड कश्मीर में कन्वर्ट किया गया। अब वहाँ पर क्योंकि जब ये 370 हटाया गया तो उस टाइम इस बात को बोला गया था कि क्योंकि इसकी वजह से इन्वेस्टमेंट या इस तरह की चीज़ें गवर्नमेंट की तरफ से बोली गई और 370 में जो लैंड नहीं खरीद सकते, ज़मीन नहीं खरीद सकते, उनके लिए गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने न्यू लैंड लॉज को जो है नोटिफाई किया गया। इसके अंदर क्या है, ज़मीन से रिलेटेड कुछ लॉज को नोटिफाई किया गया। अब इसके बारे में थोड़ा सा समझेंगे। सबसे पहले बात की गई ओपन फॉर सेल, यानी ये कहीं ना कहीं ओपन फॉर सेल रहेगा, यानी कोई भी इसको ले सकता है। उसके लिए अब रूल्स एंड रेगुलेशन भी बना दिए गए हैं। यहाँ पर बताया गया कि न्यू लॉज के अंदर जो एक्सक्लूसिव राइट्स था कि परमानेंट रेजिडेंट जो होंगे यूनियन टेरिटरी के, कि भाई वो कहीं ना कहीं सेल नहीं कर सकते, उनको ही ज़मीन का सोल राइट होगा। अब ऐसा नहीं होगा, ठीक है, तो वो ख़त्म कर दिया गया। सेकंड यहाँ पर टाइटल दिया गया है people including investor outside Jammu and Kashmir can purchase. वो अब यहाँ पर ज़मीन जो है खरीद सकते हैं outside Jammu and Kashmir, right. Third important यहाँ पर वर्ड यूज किया गया है, there will be a bar दाऊ ऑन एग्रीकल्चर लैंड, यानी एग्रीकल्चर ज़मीन आप नहीं खरीद सकते अगर आपका पर्पज नॉन एग्रीकल्चरल पर्पज से आप चाहते हैं तो वो चीज़ें नहीं अलाउ की जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर एक और यूज़ किया गया है कि अगर लैंड ट्रांसफ़र करनी है किसी पर्सनस को तो इस बात को इंश्योर किया जाएगा कि वो स्पेशल पर्पज़ के लिए हो, जैसे हेल्थ केयर है, एजुकेशन है या स्पेशलाइज्ड एजुकेशन। इसके अलावा यहाँ पर एक और वर्ड यूज़ किया गया कि आर्मी ऑफिसर जो है वो कॉप्स कमांडर्स के रैंक से नीचे नहीं होना चाहिए, किसी पर्टिकुलर एरिया को स्ट्रेटजिक एरिया में जो है चेंज कर सकता है और for operational and training requirement of the armed forces. तो ये कुछ बातें हैं इस इस एक्ट में बताई गई। हालांकि पॉलिटिकल लोग जो है, पॉलिटिकल पार्टियां जो उनका अलग अलग रिएक्शंस होता है। इनके अलावा इसमें बताया गया कि Jammu and Kashmir land revenue act संवत 1996 के अंदर ये बताया गया कि ओनली एग्रीकल्चरिस्ट जो है वो के, यानी जो एग्रीकल्चर रिलेटेड जो ज़मीन होगी वो केवल एग्रीकल्चरिस्ट ही खरीद सकता है और कोई उसका सेल गिफ्ट एक्सचेंज नहीं होगा, राइट। तो ये कुछ बातें इसमें बताई गई है। इसके बाद हम नेक्स्ट न्यूज़ देखेंगे। देखिए पेज नंबर 12 पे बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है कि डेली बेसिस पे क्या हो रहा है। फॉर एग्जांपल क्योंकि कोविड नाइन्टीन कंटिन्यू है तो उसके बारे में डेली बेसिस पर आईसीएमआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, तो ये उन्होंने बताया कि पोल्यूशन और विंटर जो है थ्रेट की तरह काम कर सकते हैं। रिसेंटली हमने देखा कि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो दिल्ली और उसके आसपास एरिया में ख़राब सिचुएशन देखने को मिली, और इनके अलावा विंटर में वायरस कैसे रिएक्ट करता है ये भी अपने आप में कंसर्न है। इनके अलावा आईसीएमआर यानी Indian council of medical research ने कहा कि बच्चे जो हैं अभी एक सिंबल्स एक नया चीज़ देखने को मिल रही है कि उन्होंने उनकी वजह से उनमें जो है एविडेंस देखने को मिल रहा है कि वो स्प्रेडर या सुपर स्प्रेडर हो सकते हैं। और ये तब की सिचुएशन है जब ये कंटिन्यूस बात पर हो रहा है कि स्कूल्स खोले जाएं नहीं खोले जाएं, तो ये कुछ कंसर्न है कि हम तेज़ी से रिकवर तो कर रहे हैं, लेकिन उस रिकवरी में सबसे इम्पोर्टेंट है कि केसेस ना बढ़ें, और केसेस ना बढ़े इसके लिए ज़रूरी कि हमें प्रिकॉशन लेने पड़ेंगे, और गवर्नमेंट के लेवल पर भी और हमारे लेवल पर भी। इसके अलावा एक गवर्नमेंट स्कीम जो है कंटिन्यू न्यूज़ में है, तो उसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। ये स्कीम है पीएम स्वनिधि, तो इसको ध्यान से समझ लीजिएगा। Prime minister street vendors Atmanirbhar Nidhi, यानी ऐसे लोगों को जो जैसे स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं, रेहड़ी वाले होते हैं या जो ठेले वाले जिसको बोल सकते हैं, उनको गवर्नमेंट की तरफ से एक लोन स्कीम प्रोवाइड करवाई जाए। टेन थाउजेंड का लोन दिया जा रहा है ताकि अपने काम को वो फिर से रिवाइव कर पाए। अब हमें लगेगा कि टेन थाउजेंड कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है, लेकिन देखिए जहाँ जो लोग कई बार क्या होता है कि हमारे लिए शायद इतना पैसा वैल्यू ना करे, लेकिन कई लोगों के लिए दस हज़ार छोड़िए सौ रुपये भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो अगर सरकार मदद कर रही है किसी भी तरीके से, फाइनेंशियल तरीके से, उनको चाहे लोन प्रोवाइड करवाए, तो उनके काम को कहीं ना कहीं उनके अंदर कॉन्फिडेंस आता है। ये सारी चीज़ें अगर हो रही तो उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट की हम उम्मीद करेंगे और वो फिर से अपना काम कर पाएँ। और आगे बढ़ें तो ये कई सारी स्कीम्स न्यूज़ में रहती है, तो इसमें टेन थाउजेंड रुपये की अमाउंट रखी जाती है। तो पीएम स्वनिधि के अंदर ये खासकर जो शहरी एरिया के अंदर है उनको ये प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसके अलावा दुनिया भर में क्या चीज़ें हो रही है उसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करेंगे। अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो यूनाइटेड स्टेट्स ने ताइवान को 2.4 बिलियन के जो वेपन सेल करेगा, DEFENCE सेल करेगा। और ताइवान एक ऐसी ऐसा टेरिटरी है, कंट्री को तो हालांकि उन्होंने आइडेंटिफाई नहीं किया बहुत सारी कंट्रीज़ ने। तो ये एक चाइना बोलता है कि हमारा पार्ट है, ताइवान बोलता है कि इंडिपेंडेंट स्टेट है, इंडिपेंडेंट कंट्री है। तो ताइवान को जो है सेल करेगा, तो इसकी वजह से एक और बार फिर यूनाइटेड स्टेट्स और जो है चाइना के बीच में इश्यूज होंगे। यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना के बीच में कई सारे कंसर्न है, जिसमें कोविड नाइन्टीन से लेके ताइवान, ताइवान से लेके हांगकांग में जो लॉ बनाया गया उससे लेके हुआई की फाइव जी नेटवर्क और उइगर मुस्लिम कम्युनिटी, तो कई सारे कंसर्न्स हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स और यूएस के बीच, सॉरी चाइना के बीच में है। और इनमें एक और इम्पोर्टेंट कंसर्न है कि यूनाइटेड स्टेट्स एलिगेशन लगाता है कि आपकी वजह से आप कंटिन्यू जो डंप कर रहे हैं जो वेब ट्रेड में, वो कहीं ना कहीं डैमेज करता है। तो कहीं ना कहीं कई सारे कंसर्न आपको देखने को मिलेंगे। पाकिस्तान के अंदर रिसेंटली ब्लास्ट किया गया, वहाँ पर बहुत सारे लोगों की डेथ होगी। तो जिस पाकिस्तान में टेररिज्म खुद उनको डैमेज कर रहा है, उस पाकिस्तान को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने बोला था कि भाई आपको 27 टारगेट दिए जाते हैं, आप इमीडिएटली एक्शन लीजिए। लेकिन पाकिस्तान जो टेररिस्ट ग्रुप है, इवन उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाई जा रही है, रैलीज में वो ऐसे घूमते हुए दिखाई देते हैं, तो वो कंसर्न है। जब भारत बोलता है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो रहा है तो पाकिस्तान एलिगेशन लगाता है, लेकिन ग्राउंड में इस तरह की चीज़ें जो है वो एक अलग तरीके से चीज़ें शो कर रही हैं। इसके अलावा थाईलैंड में कंटिन्यू प्रोटेस्ट जारी है और वो ये बोल रहे हैं कि जर्मनी इसको इन्वेस्टिगेट करे, वो एक अलग कंडीशंस हैं। इनके अलावा कैलिफोर्निया के अंदर जो वाइल्ड लाइफ फायर देखने को मिल रही है उसकी वजह से लगभग एक लाख लोग अफेक्टेड है। कैलिफोर्निया एक स्टेट है यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, राइट। जैसे हमारे यहाँ हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश इस तरह स्टेट है, तो वहाँ भी एक स्टेट है, वहाँ पर फिफ्टी स्टेट्स है और रिप्रेजेंटेशन हालांकि उनका इक्वल रहता है पॉलिटिकल उसमें, जैसे अभी प्रेसिडेंट का इलेक्शंस होगा। इनके अलावा कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। रिसेंटली न केवल कैलिफोर्निया में, हमने देखा ऑस्ट्रेलिया के अंदर फॉरेस्ट फायर हुआ, अमेजन बेसिन में फॉरेस्ट फायर हुआ और उसकी वजह से क्लाइमेट चेंज, टेम्परेचर वार्म होना, ये सारी चीज़ें जो है न्यूज़ में रही है। और रिसेंटली हमने देखा बोत्सवाना के अंदर कई सारे एलिफेंट्स की डेथ हो गई थी और उसका रीज़न ये था कि पानी में टेम्परेचर इंक्रीज़ होने की वजह से पानी ख़राब हो गया और उस वजह से उनकी डेथ हुई। तो कई सारी चीज़ें हैं। आप लोगों के लिए भी एक सवाल है कि जो ग्रीन हाउस गैसेज है या क्लाइमेट चेंज को जो चेंज कर रही है या ग्लोबल वार्मिंग को इम्प्रूव कर रही है ग्रीन हाउस गैसेज, वो कौन कौन सी है। और कल हमने कंट्री डिस्कस की थी सेजल, सेशल्स कंट्री किस कॉन्टिनेंट के अंदर आती है वो आप लोगों को नीचे कमेंट करना है। ग्रीन हाउस गैसेज कौन कौन सी और सेशल्स कंट्री जो है कौन से कॉन्टिनेंट के अंदर आती है वो आपको नीचे कमेंट करनी। कॉन्टिनेंट का मतलब महाद्वीप, ठीक है, कई लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है, तो वो महाद्वीप कौन से महाद्वीप के अंदर आएगी। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। हमारी जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण मैडम, इन्होंने कई सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस किया। पहली बात इन्होंने कि गवर्नमेंट की क्या इम्प्रूवमेंट हो सकती है, क्या नेगेटिव होगी, क्या पॉजिटिव ग्रोथ रेट होगी, उनको एनालिसिस करते हुए एक चीज़ों के बारे में डिस्कस किया। तो सबसे पहले इन्होंने बताया कि नेगेटिव और जीरो ग्रोथ हो सकती है, बट हम जो इस बात को लेकर फर्म है कि हमारी रिकवरी तेज़ी से होगी। तो इन्होंने कई सारे क्वेश्चन पर जवाब दिया, जैसे फाइनेंशियल ईयर 21 या जो अभी नेक्स्ट ईयर आएगा जब बजट प्रेजेंट किया जाएगा, उसके बाद एक अप्रैल से जो फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होगा उससे लेकर नेक्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च तक कैसे ग्रोथ रिएक्ट करेगी उसके बारे में। और आईएमएफ ने यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने रिसेंटली जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक अपना प्रेजेंट किया था उसके अंदर भी बात की गई कैसे भारत की इकोनॉमी या भारत की अर्थव्यवस्था रिएक्ट करेगी। इसमें बताया गया कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो माइनस टेन पॉइंट थ्री परसेंट का जो है कॉन्ट्रैक्शन या उसमें कमी देखने को मिल सकती है। तो इनमें इन्होंने कई सारे सवालों का जवाब दिया। तो इन्होंने बताया कि जिस हिसाब से आ, हमारी इकोनॉमी अब थर्ड फोर्थ क्वार्टर के अंदर जाएगी तो वहाँ पर और फेस्टिवल सीजन्स हैं, तो हम इस बात को लेकर हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि हम कहीं ना कहीं एक तरीके से रिकवर कर रहे हैं। हमारी इकोनॉमी जो स्टेडली और सस्टेनेबल रिकवरी कर रही है और दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी हम नेक्स्ट ईयर होंगे। ये केवल गवर्नमेंट का तर्क नहीं है, यहाँ पर केवल गवर्नमेंट नहीं कह रही है, क्योंकि रिसेंटली जो आईएमएफ का रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया कि भारत की इकोनॉमी 2021-22 में जो ईयर होगा उसके अंदर 8.8 परसेंट की ग्रोथ रेट हासिल कर सकती है। तो इसका मतलब ये कि ये शायद दुनिया की सबसे ज़्यादा है, क्योंकि चाइना को भी क्रॉस करेगी और चाइना वही चाइना जिसकी पॉजिटिव जिसकी ग्रोथ रेट जो है मेजर इकोनॉमीज में, और हो सकता है छोटी कंट्रीज़ की हो, लेकिन मेजर इकोनॉमीज में केवल चाइना जो इस बार कोविड नाइन्टीन के बाद भी पॉजिटिव रहा। इन सब के अलावा इन्होंने कहा कि हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर बहुत अच्छा काम कर रहा है और क्योंकि उसकी वजह से ड्यूरेबल एग्रीकल्चर इक्विपमेंट जैसे ट्रैक्टर्स है, व्हीकल्स है, उसकी सेल्स इंक्रीज हो रही है, तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेटर है। Recently purchasing manager index release किया गया था, इसमें बताया गया था कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर जो पॉजिटिव ग्रोथ रेट है वो इंक्रीज हुई है 2012 के बाद, ये हाईएस्ट हमें देखने को मिल रही है, राइट। इन सब के अलावा वही सेम चीज़ें कि हो सकता है इस साल हम आ, कोई गेन ना करें या उसमें नेगेटिव हम चले जाएं, वो स्वाभाविक है क्योंकि आपके छः महीने पाँच महीने तो ऐसे गए हैं जिसमें बिल्कुल इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हुई, फिर धीरे धीरे जो है लॉकडाउन हुआ, इकोनॉमीज़ को रिवाइवल किया गया। इनके अलावा अलग अलग कुछ ग्रुप्स हैं, उनका एक अपना ओपिनियन है, वो कह कह रहे हैं कि इकोनॉमी जो है अगले साल 9.3 परसेंट तक ग्रोथ कर सकती है। हालांकि ये कितनी ग्रोथ करेगी ये तो टाइम के ऊपर डिपेंड करेगा और कैसे हम हमारी गवर्नमेंट उसमें फंक्शन करती है, काम करती है, कैसे रिएक्ट करती है, उनके ऊपर डिपेंडेबल करेगा। इसके अलावा गवर्नमेंट का ये कहना है कि वो कंटिन्यू चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एग्रीकल्चर हो और प्रोड्यूस एक्सपोर्ट के मामले में हो, कंटिन्यू फोकस कर रही है। इसके अलावा इंडिया एनर्जी फोरम में जब वो बात कर रही थी तो उन्होंने कहा कि वो ग्लोबल फ्यूल प्राइसेस के अंदर, और हमारे प्रधानमंत्री साहब ने भी कहा था कि उसके अंदर हॉस्टिलिटी एक तरीके से उसमें इंस्टेबिलिटी नहीं होनी चाहिए प्राइसेस के अंदर, उसमें एक स्टेबिलिटी होनी चाहिए और प्राइस सेटिंग होनी चाहिए। इनके अलावा लास्ट इन्होंने एक वर्ड यूज़ किया कि भारत जो है स्ट्रेटजिक रिजर्व, स्ट्रेटजिक रिजर्व का मतलब क्या होता है कि हम फ्यूल को बड़ी संख्या में स्टोर करते हैं इमरजेंसी पर्पज़ के लिए। फॉर एग्जांपल हमने फ्यूल से सेव कर लिया, बड़े संख्या में स्ट्रेटजिक रिजर्व बना लिए, तो उसका हम यूज़ कर सकते हैं emergency. For example western Asian country में कुछ डिस्प्यूट हो गया है, पॉलिटिकली कोई भी वहाँ पर डिस्प्यूट हुआ, उस सिचुएशन में सप्लाई चेन डिस्टर्ब ना हो। जैसे अभी क्योंकि हमने देखा कि चाइना और कई सारी कंट्रीज़ की वजह से हमने जो लॉकडाउन हो गया प्रॉपरली, तो ट्रेड नहीं हुआ, सप्लाई चेन डिस्टर्ब हुआ, तो उन्हीं की वजह से इस तरह के स्टेप लिए जाते हैं। भारत में भी हमने स्ट्रेटजिक रिजर्व बनाए हैं। तो अब निर्मला सीतारमन जी कह रही हैं कि हम ग्लोबल वैल्यू चेन को इम्प्रूव करने के लिए और प्राइस डिटर्मिनेशंस के साथ साथ भारत और दुनिया में दुनिया में दूसरी जगह पर भी अपने स्ट्रेटजिक रिजर्व बनाएंगे ताकि इमरजेंसी पर्पज़ के लिए यूज किए जा सके। सप्लाई चेन रेजिलियंस जो है उसके लिए एक इनिशिएटिव भी लिया तीन कंट्रीज़ ने, जापान, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, की सप्लाई चेन डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए और इकोनॉमिक एक्टिविटी कंटिन्यू चलती रहनी चाहिए। अब हम एडिटोरियल वाले सेक्शन में जाएंगे, दो तीन एडिटोरियल्स को कवर करेंगे जो नए होंगे। अब कई लोगों को ये लगता है कि सारे एडिटोरियल क्यों नहीं कवर करते। देखो सारे एडिटोरियल कवर करेंगे तो शायद ये वीडियो एक घंटे का हो जाएगा, वो चीज़ें नहीं करनी है। और दूसरा, उन एडिटोरियल को प्रायोरिटी दी जाएगी जो नए हैं, रिपीटेड नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है, तो उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाएगी और जो करंट में टॉपिक ज़्यादा हाईलाइटेड है। सबसे पहले बात करेंगे कंपाउंड काउंटर में एक वर्ड यूज़ किया गया रिसेंटली, तो इसको हम हालांकि न्यूज़ में तो डिस्कस कर चुके हैं लेकिन थोड़ा सा इन्होंने एनालिसिस करके इसको बताया है। तो रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया कि एमएसएमई लोन जो है, medium micro small medium enterprises जो है, उसके तहत जो दो करोड़ रुपए तक के लोन थे जो मार्च एक और अगस्त थर्टी फर्स्ट तक थे, इनके अंदर जो इंटरेस्ट होता है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट। कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब होता है इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट। उनके बीच का जो गैप है उसको कवर करेगी गवर्नमेंट, यानी वो पैसा गवर्नमेंट बैंक्स को देगी। इसके लिए एक लीगल प्रोसेस हुआ, सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्शंस गई और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि लोगों की दिवाली जो है या लोगों की हैप्पीनेस डिपेंड आपके ऊपर डिपेंड करती है कि वो कैसे सेलिब्रेट उसको करते करेंगे। इनके अलावा बैंक्स हो, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हो, कैसे उनको क्रेडिट करना है, उनको दो वीक्स का टाइम दिया गया कि आप जो बोरोवर्स हैं जिन्होंने लोन्स ले रखा है उनके अकाउंट में ये आप भेजेंगे। अब लोन नहीं भेजेंगे, यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट है यानी सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट के बीच का जो गैप है उसका जो पैसा है वो वापस उनके अकाउंट में भेज दिया जाएगा। इसके अंदर दो तीन चीज़ें बताई गई है कि इसके अंदर केवल क्राइटेरिया बताया गया कि education, housing, consumer durable, automobile consumption, credit card borrowing, इन सब के लिए में जहाँ पर कंजप्शन हुआ वो उनका पैसा वापस उनके अकाउंट में भेज दिया जाए जो उन्होंने एक्स्ट्रा दिया है, यानी सिंपल इंटरेस्ट ही उन पर लगना चाहिए, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं लगना चाहिए, राइट। इसके अलावा यहाँ पर एक और वर्ड यूज़ किया गया है कि इन सब में इस बात को ध्यान रखिए कि ट्वेंटी नाइन फरवरी तक अगर किसी को आ, कोई नॉन परफॉर्मिंग असेट है, यानी ऐसा पैसा भाई जिसके आने की उम्मीद नहीं है, उस पर कोई छूट नहीं मिलेगी, राइट। इनके अलावा यहाँ पर ये ठीक है, एक अच्छा स्टेप है। तो यहाँ पर ये जो आर्टिकल्स में बोला जा रहा है कि एमएसएमई सेक्टर को अभी भी बहुत सारी चीज़ें करनी है। फॉर एग्जांपल जो रिटेल बोरोवर हैं या ऐसे लोग जो ईएमआई कमिटमेंट जिनके थे कि इस डिसरप्शंस के दौरान, लॉकडाउन के दौरान वो ईएमआई अपने भरे, तो ईएमआई को क्योंकि प्रॉपर डिमांड डिमांड कहीं ना कहीं डिस्ट्रक्ट हुई है, मार्जिन्स या जो लेबर शॉर्टेज हुई है, रेगुलेटरी प्रॉपर नहीं है, इनडायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट को डैमेज किया है, और इसके अलावा इन सबको फिर से रिवाइवल करने के लिए, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए, फिस्कल इम्पैक्ट को कम करने के लिए गवर्नमेंट को चाहिए कि इस इस सेक्टर के अंदर और ज़्यादा हम लोग काम कर सकते हैं। इनके अलावा यहाँ पर वैल्यूएबल बोरोवर्स के बारे में बताया गया कि उनको हम लोग सपोर्ट कर सकते हैं, वैल्यू सॉरी वल्नरेबल जो बोरोवर्स होते हैं उनको सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि ऐसे लोग शायद अपने आप को सपोर्ट नहीं कर पाते, तो गवर्नमेंट को उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। और मेजर जो सेक्शन है, खासकर इस तरह के सेक्शन जहाँ पर प्रॉब्लम है, फाइनेंशियल इश्यूज है, वहाँ पर गवर्नमेंट जो इस इम्पैक्ट को कम करने के लिए उनको सपोर्ट कर सकती है और इकोनॉमिक रिवाइवल के साथ साथ उनके रोज़गार को भी यानी एम्प्लॉयमेंट को भी रिवाइवल किया जा सकता है। इसी के अंदर सेकंड एडिटर एडिटोरियल जो है डेड लेटर वर्ड यूज़ किया गया। ये बेसिकली चिली गवर्नमेंट के बारे में है और चिली के अंदर रिसेंटली एक वहाँ पर रेफरेंडम कंडक्ट करवाया गया। उस रेफरेंडम को थोड़ा सा हम समझते हैं, राइट। तो वहाँ पर बड़ी संख्या में प्रोटेस्ट शुरू हुए। जो यहाँ पर कंजर्वेटिव प्रेसिडेंट थे सेबेस्टियन पिनेरा करके है, ठीक है। तो वहाँ पर अब क्या किया गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया जाएगा और इसके लिए 78% चिल्ली के जो नागरिक हैं, सिटीजन्स हैं, उन्होंने वोट किया, यानी एक बड़े संख्या में इसमें एक तरीके से प्रोटेस्ट किया गया। यहाँ पर बीच में जो है वो हिस्टोरिकल चीज़ें बताई गई है कि 1990 के बाद कैसे डेमोक्रेसी का ट्रांजिशंस हुआ, अलग-अलग चीज़ें रही और इन सब के बीच में जो डार्क ईरा रहा उन सबको कवर करने के लिए इसको रिप्लेस किया जाएगा। इसमें 155 मेंबर्स की एक असेंबली बनेगी और कहीं ना कहीं 2022 तक ये अपना काम कंप्लीट करेगी और इस नए कॉन्स्टिट्यूशन में कई सारी बातों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा, जिसमें एजुकेशन है, बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, इन सब के अलावा जो एजुकेशन है, इन हेल्थ है, इन सब के बारे में डिस्कशन वहाँ पर उनके बारे में काम किया जाएगा और कहीं ना कहीं चेंजेस किए जाएंगे। देखिए चिल्ली के बारे में रिसेंटली हमने मैप जब देखा था तो अगर आप तो अगर आप चिल्ली का मैप देखेंगे तो तीन कंट्रीज में बॉर्डर शेयर करती है। पहली बोलिविया है, पेरू है, अर्जेंटीना है। हालांकि मैंने पेरू का उस दिन डिस्कस किया था, लेकिन कुछ साथी बोल रहे थे कि सर आपने पेरू को इंक्लूड नहीं किया, तो पेरू बिल्कुल टच करता है, वो तो नेचुरल सा ही है। पराग्वे टच नहीं करता, बोलिविया यहाँ से और यहाँ से अर्जेंटीना, ठीक है। तीन कंट्री चिल्ली को टच करती है, लेटिन अमेरिकन ये कंट्री है। इसके अंदर एक प्रोसेस से बताया गया कैसे गवर्नमेंट चेंज करेगी। हालांकि अभी बहुत सारे कंसर्न्स हो सकते हैं और इन सब कंसर्न्स के बीच में दुनिया भर में डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक राइट्स के लिए जो है प्रदर्शन हो रहे हैं एक तरीके से गवर्नमेंट के खिलाफ। यहाँ पर हमने चिली देखा, किर्गिस्तान देखा, थाईलैंड देखा, इसके अलावा कई जगह अलग अलग जगह पर इस तरह के प्रोटेस्ट हो रहे हैं। बेलारूस में भी डेमोक्रेटिक प्रोसेस को स्मूथ करने के बारे में प्रोटेस्ट हुआ। तो जो जो कंट्री न्यूज़ में रहती है उनको हम मैप में कवर करते हैं। इसके अलावा थर्ड इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, तो इसको ब्रीफ में देखेंगे, हालांकि बहुत ज़्यादा फैक्चुअल सा डिटेल बताई गई है। यहाँ पर जो इंडिया की डिस्कॉम यानी जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है उनके स्ट्रेस के बारे में बताया गया कि वो पहले से ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले बताया गया कि एक ओवरहोल है रेगुलेशंस के अंदर, खासकर इलेक्ट्रिसिटी फर्म्स को लेकर उनकी डिलीवरी जो होनी चाहिए थी, डिलीवरेबल यूजिंग होना चाहिए, वो नहीं प्रॉपरली हो रही है। तो यहाँ पर बताया गया कि हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी चेन्स है उसके अंदर जो ग्रोथ होनी चाहिए वो अभी कम है। और हम जब हम भारत बात करता है ग्लोबल लीडरशिप की रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर, वो सब हासिल तो तब होगी जब हम आ, हमारी जो बेसिक इलेक्ट्रिसिटी है जैसे डिस्कॉम्स करती हैं या डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है उनकी सिचुएशंस अच्छी होगी। ये चाहे जनरेट पावर जनरेट परचेज करे, उसको डिस्ट्रीब्यूट करे, उनकी फिजिकल सप्लाई सिचुएशंस खासकर जो इम्प्रूव करे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के पहले और बाद में सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है कि ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसके लिए हमने ना एक स्कीम भी लॉन्च की थी उदय करके, जहाँ तक मुझे याद है, तो गवर्नमेंट ने उसके लिए भी लोन यूज़ करी थी। इनके अलावा जो अभी दो हज़ार बीस में स्टिमुलस पैकेज जो रिलीज़ किया गया था गवर्नमेंट की तरफ से, 20 लाख करोड़ का आत्मनिर्भर भारत पैकेज, उसमें 90,000 करोड़ रुपए डिस्कॉम कंपनीज को दिए गए। इसमें इसको अपग्रेड करके बाद में 1,25,000 करोड़ रुपए दिए गए। तो इन्होंने एनालिसिस करके बताया कि क्या 1,25,000 करोड़ रुपए हासिल करने के बाद हमारी जो इलेक्ट्रिसिटीज़ कंपनीज हैं वो सही काम कर रही है। तो इन्होंने कहा कि इस, इन सब के बावजूद भी सप्लाई चेन जो है वो कहीं ना कहीं कोलैप्स कर रही है। और डेटा ऑन लाइबिलिटीज़ को लेकर इन्होंने क्वेश्चन मार्क लगाया। इनके अलावा एक वर्ड यूज़ किया गया कि गवर्नमेंट प्राप्ति, इसको फुल फॉर्म बताया गया कि payment ratification and analysis in power procurement for bringing transparency in invoicing of generators. लंबी चौड़ी बात इन्होंने लिखी है। तो ये कहा कि अभी भी उसमें कुछ कंसर्न है। इनके अलावा स्टेट जो गवर्नमेंट है वो कहीं ना कहीं डिफ़ॉल्टर्स की तरह, स्टेट्स में कई सारे ऐसे डिफ़ॉल्टर्स देखने को मिल रहे हैं। यानी ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि इतने एफर्ट्स के बाद भी हम लोग हासिल नहीं कर पा रहे हैं। और ये जो रिन्यूएबल एनर्जी की हम बात करते हैं उसके लिए भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि देखो रिन्यूएबल एनर्जी तभी फंक्शन करेगी जब इसके साथ साथ हमारा अल्टरनेट जो अभी जो नेचुरल चीज़ें चलती है उसको तो काम करें और रिन्यूएबल एनर्जी बनाने में हम इन्वेस्टमेंट करें। तो कई सारी चीज़ें हैं, कंसर्न्स अपनी जगह है। लास्ट एडिटोरियल हम कवर करेंगे। लास्ट एडिटोरियल है इंडिया एंड म्यांमार के रिलेशनशिप को लेकर। उससे पहले आप म्यांमार का मैप यहाँ से कवर कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो म्यांमार भारत के साथ तो टच करता ही है। आप लोगों को नीचे कमेंट करना कि भारत के कौन-कौन से राज्य या कौन-कौन से स्टेट जो है म्यांमार के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। इसके अलावा बांग्लादेश के साथ यहाँ से नीचे से आप देखेंगे ऊपर चाइना, लाओस, थाईलैंड और नीचे जो है मलेशिया को टच करता है। ठीक है, क्रॉस चेक कर लेना कभी, अगर कभी कोई आपको लगे कि कोई कंट्री टच कर रही है और मैंने नहीं बताया तो वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो मलेशिया, थाईलैंड, लाओस और ये यहाँ पर चाइना और ये भारत का नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट और यहाँ पर बांग्लादेश। ठीक है, तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे धीरे धीरे बहुत सारी दुनिया में घूम चुके होंगे और उसके लिए आप लोगों के साथ की ज़रूरत रहेगी। तो यहाँ पर बात करेंगे इंडिया एंड म्यांमार के रिलेशनशिप के बारे में। रिसेंटली कई सारे इनिशिएटिव्स हुए जिसमें जिसके बारे में डिस्कशन किया गया है कि इंडिया की प्रेजेंस जो है कई सारे सेक्टर्स के अंदर म्यांमार के अंदर बढ़ रही है, तो उसके बारे में इन्होंने एनालिसिस किया। रिसेंटली हमारे जो फॉरेन सेक्रेटरी है हर्षवर्धन श्रृंगला जी और chief minister, chief sorry chief minister नहीं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है जनरल मनोज नरवणे, वो म्यांमार की विजिट पर गए। भारत और म्यांमार के बीच में डिस्कशन हुआ और ये विजिट तब है जब वहाँ पर इलेक्शंस कंडक्ट होने वाले हैं, जनरल इलेक्शन। ठीक है, इन सब के बीच में दोनों कैसे एंगेजमेंट करेंगे, पॉलिटिकल एक्टिंग कैसे, पॉलिटिकल एक्टर्स हो या बैलेंसिंग नेबर्स हो, इन सब के बीच में वहाँ पर डिस्कशन किया गया। भारत का जो डेलीगेशन है वो स्टेट काउंसलर से मिला, वहाँ के म्यांमार के मिलिट्री कमांडर से मिला, जो कि पॉलिटिकल पावर को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली होल्ड करते हैं।
तो भारत की फॉरेन पॉलिसी को अगर आप एनालिसिस करेंगे तो भारत किसी भी कंट्री के इंटरनल पॉलिटिकल चीज़ों में जो है इंटरफेस नहीं करता। भारत बस इस बात को बोलता है कि पीसफुल रेजोल्यूशन होना चाहिए और गवर्नमेंट और वहाँ के लोगों को बेसिक राइट मिलने चाहिए। तो भारत की पॉलिसी जो हमेशा बैलेंस की रही है, चाहे मिलिट्री द्वारा गवर्नमेंट लेड की जा रही हो या फिर डेमोक्रेटिक राइट्स के थ्रू जैसे अभी ये गवर्नमेंट कर रही है तो उसके थ्रू हो। हालांकि इस गवर्नमेंट जो म्यांमार है इनके ऊपर भी क्वेश्चन मार्क लगते हैं। इन सब के अलावा भारत क्यों यहाँ पर एंगेजमेंट कर रहा है उसके दो तीन कंसर्न है। पहला तो अगर आप देखेंगे नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन्स है उनमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ऐसी फ्रैक्शंस हैं जो भारत के खिलाफ काम करना की कोशिश करते हैं, तो उन सबको काउंटर करने के लिए ज़रूरी है कि भारत म्यांमार के साथ प्रॉपर कोऑपरेशन करे, ठीक है। इनके अलावा रिसेंट में कई सारे इनिशिएटिव्स हुए हैं जिसकी वजह से यहाँ पर चीज़ें हुई है, जैसे चाइना की कंटिन्यू यहाँ पर प्रेजेंस बढ़ रही है, पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक और सिक्योरिटी रिलेटेड जो टाइज है वो एस्टेब्लिशमेंट करने की कोशिश कर रहा है। तो भारत भी सेम चीज़ें हैं कि भारत भी पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, डिप्लोमेटिक चीज़ों को यहाँ पर एंगेजमेंट करेगा। इनके अलावा भारत ने यहाँ पर पेट्रोलियम रिफाइनरी के बारे में इन्वेस्टमेंट किया लगभग छः बिलियन डॉलर, और ये कहीं ना कहीं चाइना के साथ जो डायनेमिक्स चेंज हो रहे हैं भारत के, म्यांमार के, दुनिया भर के देशों के, उनके साथ ये एक पॉजिटिव चीज़ें हैं। इनके अलावा एक म्यूचुअल कमिटमेंट भी है कि दोनों एक दूसरे की टेरिटरी की रिस्पेक्ट करेंगे और कहीं ना कहीं अगर आ, ऐसे फ्रैक्शंस ग्रुप जो दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन को डैमेज करने की कोशिश करते हैं उनके खिलाफ जॉइंटली एक्शंस किया जा सकता है। इनके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पर रोहिंग्याज क्राइसिस जो है उन सब में बांग्लादेश और म्यांमार को साथ लेके एक प्रॉपर रेजोल्यूशन निकले। भारत के अंदर भी बड़ी संख्या में रोहिंग्या रिफ्यूजीज हैं और एक पॉलिटिकल इशू भी बन जाते हैं इस तरह की चीज़ें, तो उन सबको रेजोल्यूशन निकालने के लिए दोनों एक तरीके से डिप्लोमेटिक बैलेंस की पॉलिसी को फॉलो कर रहे हैं। और इन सब के अलावा क्योंकि ये आसियान की एक इम्पोर्टेंट कंट्री है तो इस आसियान कंट्रीज़ के साथ हमारा कंटिन्यू रिलेशन जो है स्ट्रॉन्ग हो रहा है। साउथ इसके अलावा हम लोग कंटिन्यू हमारी जो पॉलिसीज है जैसे act east act east policy हो, आसियान के साथ कंटिन्यू एंगेजमेंट हो, साउथ ईस्ट एशिया को मजबूत करने के बारे में बात हो, तो वो गवर्नमेंट कंटिन्यू उस पर फोकस कर रही है। तो इन सब के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आज के द हिंदू newspaper में है। तो थैंक यू ऑल, जय हिंद, और कंटिन्यू इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। जय हिंद।